आगामी मानसून में संभावित प्राकृतिक आपदा से बचाव एवं राहत व्यवस्था के संबंध में सभी आवश्यक तैयारियाँ सुनिश्चित करने के लिए महापौर व प्रभारी आयुक्त ने ली बैठक। अधिकारियों व कर्मचारियों को 24 घंटे अलर्ट रहने के दिए निर्देश।
नगर पालिक निगम दुर्ग के डाटा सेंटर सभागार में आगामी मानसून में संभावित प्राकृतिक आपदा से बचाव एवं राहत व्यवस्था के संबंध में महापौर धीरज बाकलीवाल एवं प्रभारी आयुक्त आशीष देवांगन ने लोक कर्म प्रभारी अब्दुल गनी, जल कार्य प्रभारी संजय कोले की मौजूदगी में अधिकारियों व कर्मचारियों को अलग अलग जिम्मेदारियाँ सौंपी। मानसून के दौरान संभावित प्राकृतिक आपदा को ध्यान में रखते हुए दुर्ग निगम कार्यालय में बाढ़ नियंत्रण कक्ष स्थापित किया गया। इसके साथ ही नियंत्रण कक्ष का दूरभाष zero seven double eight two three two two one four eight के साथ ही 24 घंटे कार्य करने अलर्ट रहने निर्देश दिए गए हैं। गौरतलब है कि महापौर धीरज बाकलीवाल और प्रभारी आयुक्त आशीष देवांगन ने यह दिशा निर्देश दिया है कि शहर के विभिन्न क्षेत्रों में जहां बाढ़ की स्थिति में पहुंचना संभव नहीं होगा, वहां पर्याप्त मात्रा में खाद्य, जीवन रक्षक दवाइयाँ आदि निम्नानुसार संग्रहित करेंगे। उन्होंने कहा है कि पेयजल की शुद्धता एवं स्वच्छता को दृष्टिगत रखते हुए हैंडपंप आदि में ब्लीचिंग पाउडर की व्यवस्था सुनिश्चित की जावे ताकि शुद्ध पेयजल उपलब्ध हो। महापौर ने कहा कि अधिकारी कर्मचारी लगातार पार्षदों के संपर्क बनाए रखें, अपना फोन 24 घंटे चालू रखें, फोन स्विच ऑफ नहीं करेंगे। वहीं प्रभारी आयुक्त ने अस्थायी कैंप हेतु सुरक्षित शासकीय एवं अशासकीय भवनों, धर्मशालाओं, स्कूलों आदि को चिन्हित कर लिया जाए। ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।